नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। आपका Dhanvantari Kripa Health Center में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आजकल नवरात्रे लगे हुए हैं और आप सभी लोगों को नवरात्रों की बहुत बहुत बधाई। और जैसे अष्टमी होती है या सिद्धिदात्री होती है या दशहरे वाले दिन जो है या आम दिनों में लोग जो है भंडारे करते हैं, कंजकाओं का पूजन करते हैं, कन्याओं का पूजन करते हैं। तो दोस्तों, आपको ये नहीं पता कि किस पात्र में कन्याओं को भोजन कराना चाहिए। ये मेडिकली भी मैं आपको बता रहा हूँ और आध्यात्मिक दृष्टि से बता रहा हूँ। दोस्तों, अगर आप इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करेंगे तो दोस्तों आपको अभी पुण्य मिलेगा और जो लोग उसके उसको करेंगे, इस विधि को अपनाएंगे, उनका भी भला होगा। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं सभी माता भाइयों बहनों से ये निवेदन करूंगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, एक वहाँ आजकल यहाँ हमारे प्रथा चल चुकी है कि जो हम कन्याओं का पूजन करके जो उनको भोग दिया जाता है, हलवा, पूरी, चने जो भी हैं, हम प्लास्टिक के बर्तन में ही उनको जो खाना है, जो भोग है, वो लगाया जाता है और या ज़्यादा से ज़्यादा किसी ने स्टील के पात्र में उनको भोजन करा दिया। लेकिन कन्या पूजन का या कन्या को भोज जो दिया जाता है, भोग जो लगाया जाता है दोस्तों, वो ये जो आप पात्र यूज़ करते हैं वो बिल्कुल गलत है। इसके लिए मैं आपको एक एक छोटा सा उदाहरण देने वाला हूँ। ये मेरे हाथ में पलास है, ये पलास का पौधा है, ढाक का पौधा भी बोलते हैं इसको। दोस्तों, ये बहुत बड़ा पेड़ होता है, लेकिन ये पेड़ के तने के ऊपर ही ये छोटी टहनी मेरे को मिली और मैं तोड़ के ले आया। ये थोड़ा इन पत्तों को कीड़ा लग चुका है। तो ये जो पत्ते हैं दोस्तों बिल्कुल साफ होते हैं। अगर हम इसके ऊपर मतलब इसके पत्तों से पातल बनाया जाए, एक चौड़ी प्लेट बना दी जाए, तो दोस्तों इन पत्तों के ऊपर जो है माता अन्नपूर्णा का वास होता है। यह इसको ब्रह्म वृक्ष भी कहा गया है। और इसके ऊपर जो फूल लगते हैं दोस्तों, एक और चीज़ कहता हूँ, अगर इसके फूलों का पाउडर बना दिया जाए और होली इन फूलों के पाउडर से खेली जाए, जितनी भी घरों में आपके घर में नेगेटिव एनर्जी है, नकारात्मक शक्तियाँ हैं, वो दोस्तों इसके फूलों से, फूल के पाउडर से जिस वक्त होली आती है, अगर आप होली खेलते हैं इसके पाउडर से, दोस्तों आपके घर में जितनी मर्जी नकारात्मक शक्तियाँ हैं, सब भाग जाएँगी। और दूसरा, अगर आप इसको कन्या को भोजन कराते हैं इसके पातल के ऊपर, तो दोस्तों इस पत्ते के ऊपर जो अन्नपूर्णा का वास होता है और जो आप पुण्य कर रहे हैं, भोग लगा रहे हैं, उसका आपको करोड़ों गुना फायदा मिलेगा। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये शास्त्र बोलते हैं। आप जो अगर एक कन्या को भी आप भोजन कराते हैं तो एक करोड़ के जो आपको फल है, यानी कि एक करोड़ कन्या को आपने भोजन करवा दिया, ऐसा आपको फल मिलेगा। क्योंकि ये शास्त्रार्थ बातें हैं, ये मनगढ़ंत बातें नहीं हैं। दूसरी बात दोस्तों, ये इसके पत्ते के ऊपर दोस्तों, जैसे इसका पातल बनाया जाता है, इसके ऊपर जो बैक्टीरिया वायरस होता है वो दोस्तों खत्म हो जाता है। ये तो कीड़े होते हैं, हमेशा कीड़े तो पत्तों को खाते हैं, लेकिन अगर इसके ऊपर भोजन में कोई विषाक्त है, बैक्टीरिया वायरस है, तो दोस्तों वो खत्म हो जाता है। ये पत्ता जो है उसको चूस लेता है, खत्म कर देता है। तो इससे आपको ये भी फायदा होगा, मेडिकली भी फायदा होगा। और शास्त्र तो ये कहते हैं कि हमें कांसे के पात्र में या प्लास के पात्र के अंदर भोजन करना जो है वो श्रेयकर है, श्रेष्ठ है। अब इसके बाद दोस्तों एक महत्वपूर्ण और जानकारी है, जैसे कि हनुमान जी को, माता जी को पान के पत्ते के ऊपर भोग लगाया जाता है। जो पान होता है, बहुत सारे लोग पान खाते हैं, जो पान का पत्ता होता है, अगर कोई व्यक्ति जैसे लौंग है, इलायची है, हलवा है, पूरी है, जो भी आप माता रानी को भोग लगाते हैं वो पान के पत्ते के ऊपर ही लगाया जाता है। और अगर आप कन्याओं पूजन के उपलक्ष्य पर इस पत्ते के ऊपर भोजन करा देते हैं, हाँ एक और चीज़ है, अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं मिलते हैं तो कम से कम अगर जो थाली प्लेट आपने रखी है, एक आधी पूड़ी ही इसके ऊपर रख दीजिए या एक आधा आपने हलवा थोड़ा सा इसके ऊपर रख दीजिए, तब भी वो आपका जो फलादेश है वो करोड़ गुना मिलेगा, इसका करोड़ गुना फलादेश है। तो दोस्तों मैं चाहूँगा कि ये नवरात्रि ऐसा नहीं इस बार आए, अगली बार भी आएंगे। तो अगर आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस बात को लोगों में शेयर करेंगे, इस वीडियो को शेयर करेंगे, तो दोस्तों सभी लोगों को ये जानकारी पहुंचेगी। मैं चाहता हूं कि आप सभी लोग इस वीडियो को कृपया ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।